कि सॉरी फ्रेंड्स वो कुछ कैमरे में प्रॉब्लम आ रही थे जिसकी वज़े से बंद हो गई वीडियो तो जो लास्ट आपने देख पा रहे हो यहीं तक देख पा रहे हो फॉर आवर तक मैं आपको दुबारा बता देता हूं तो मिनट का आपके समझ आ गए थे एक मिनट की बात करें तो अगर हम इसको बोल सकते हैं एक घंटे में 30 डिगरी तो गंटे में 60 मिनट होते हैं तो यह पंदरा का कितना हो गया, पंदरा का छक्के 90 हो गया 5 using 90 हो गया और यह इसका आधा, यह आधा डिगरी चल पारहा है, तो मतलब 6.30 डिगरी, शाड़े साथ चल पारहा है न, इसका देखो, अब यहाँ देख civ सो, अगर मैं 30 डिगरी, तो इसका हो जाएगा 618 180 डिग्री चल पाएगा सिर्फ और यह कितनी हाज कितना चलेगा 15 डिग्री चल पाएगा आधा हो जाएगा इसका आधा चलता है नहीं एक मिनट एक रुपे की टॉफी चल गए तो सारे निकाल सकते हैं की 45 की बात करूं तो कितना आजएगा 270 डिग्री और 45 का आधा करीब था जबाएस डिग्री और यहां मैं को 60 मिन्यट मतलब एक गंटा वह गंट गंटे की बात हो कि तो 360 डिग्री घुम जाएगी मतलब पूरा एक राउनद मार जाएगी और जब पूरा लखना आप ये जो होती है एक घड़ी जो होती है बारा एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नो दस ग्यार ठीक है ये जो घड़ी होती है अब एक मिनट में सिर्फ छै डिगरी चलती है ठीक है हम पांच मिनट की बात करते हैं तो हमारा थोड़ा किलियर हो जाएगा तो एक म नट की बात करूँ तो 5 सिक्चा 30 डिग्री चलेगी कौन सी मिनट वाली सुई ठीक है और आवर वाली सुई कितना चलेगी डाई डाई डिग्री चलेगी तो 5 मिनट जब चलेगी 5 मिनट जब सुई चलेगी तो मिनट वाली सुई मतलब पांच मिनट मतलब पांच मिनट का जब अंतर होगा ये पांच मिनट का जब अंतर होगा तो वो जो सुई है मिनट वाली सुई वो कितना चलेगी 30 डिग्री चलेगी इसे पूरा करते हो तो ये नब है 30 मतलब 30, 60 नब है तीज डिग्रेव तो ये कितनी चली मिनट वाली सुई आ जाएगी यहाँ पर और आवर वाली सुई कितनी आएगी सिर्फ बड़ी वाली सुई बड़ी वाली सुई तो आ गई यहाँ पर और जो छोटी वाली पिल्डी वाली सुई है छोटी वाली वो सिर्च कितना चलेगी धाई वो चलेगी धाई और जबी पूरा राउंड मार देगी कितना 360 का 60 मिनट का तो 360 डिगरी घूमकर आ जाएगी जब यहाँ आगे 360 डिगरी घूमकर आ गई यहाँ पर आ गई तो यह बड़ी वाली सुई जो थी 30 डिगरी 30 डिगरी मतलब यह आ जाएगी यहाँ पर तो जब बसता है एक आई बास समझ में तो इस वाले चार्ट से बसता है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे and so on ये है main चीज जिस पे पूरा का पूरा cloak रुका पड़ा है ये आपको समझ आ गया तो समझो सब कुछ समझ आ गया आपको चीगा गई? ये देखो न यहाँ पर ये समझ आ एक डिगरी, छे डिगरी इतको मैंने minute में कर लिया तो एक minute में 6 डिगरी, एक minute में minute वाली सोई 6 डिगरी और आवर वाली सोई 1.5 डिगरी चलती है तो जिस सार निकल देगो तो पांच मिनट में हादी 30 डिगरी, मतलब ये पांच मिनट चलेंगे तो मतलब 30 डिगरी चलेगी बड़ी वाली सुई और छोटी वाली डिगरी छोटी वाली सिर्फ धाई डिगरी और जब पूरा एक राउंड मार कर आ जाएगी 360 के पास में तो बड़ी वाली जो छोटी वाली सुई आवर वाली वो 30 डिगरी पा जाएगे या क्या नाम है, कोई इतने बज़ रहे हैं, तो उस पे कुशन आ जाता है, ठीक है, तो कुछ ट्रिक्स हैं इसमें, मैं आपको ट्रिक्स बता देता हूँ, आप लिख लो, ट्रिक्स निकालने के लिए आपको मैं बताता हूँ कोई कोशन दिया हुआ हुआ होगा तो उसमें आप करना जैसे ये है एट वाट कोशन लेते हैं एट वाट एंगल दा हैंड्स ओफ आ क्लॉक आर इंकलाइन एट फिफ्टीन मिनट पास्ट फाइफ ठीक है तो यह कह रहा है कि पाँच बजने से पंदरा मिनट पहले क्या एंगल बना होगा कहने का मतलब पाँच बजने से मतलब कितना बजना होगा चार पेंटालिस हो रहा होगा तो यह सुई हाँ होगी चोटी अब बड़ी सुई यहां पर होगी ठीक है बड़ी सुई हाँ होगी तो अब यह कह रहा है कि इसके बीच में यह एंगल बोताना है कितना एंगल हो रहा होगा तो एंगल तरीका तो आप निकाल सकते हैं बहुत इजी है यह मैंने आपको सिखा दिया इससे निकाल सकते हैं पर इससे क्या थोड़ो घूम जाएंगे तो ऐसे निकालने के लिए ट्रिक है सीधा तो यह बज़ेगा फाइफ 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 तो एक दिन दिहान रखना जब आवर बड़ा हो मिनट से तो पिलस होता है जब आवर मिनट से छोटा हो तो माइनस होता है ठीक है क्या करते हैं माइनस होता है ये होता है कैसे हैपको कैसे है वो मैं आपको बता देता हूँ ततीос हुआ आप 4 रखो 4 रखो और 45 कहाई हाँ यहाँ पर 9 पे आ रहा है ये 9 आ गया तो इन दोनों के अंतर इन दोनों में कितना अंतर आ रहा है 4 और 9 में कितना आएगा 90 मतलब 180 में सिर्फ 30 जाएगा मतलब 1.500 1.500 डिगरी का अंतर आ रहा है 1.500 डिगरी का अंतर आ रहा है मतलब जो भी होगा वो 1.500 में से माइनस होगा फुल टम में से माइनस होगा जभी तो निकल कर आएगा जभी तो angle निकल कर आएगा आपका, इस जभी तो ये angle निकल कर आएगा क्या angle बन रहा है तो जभी तो जभी अए गाenger समें तो इसका निकल कर आदे ते इस अबस कुछ नहीं, जभी टैर्स है आपने लिखा एकितमे तरह 45, 45 भाई, दो कर दिया, ऐसे सॉल्फ कर लिया, आपका जो भी आएगा ढिफ्रेंसा जाएगा, एक्जक physical क्या निकल कर आया लिए? क्योंकि 45 मेरा क्या है, व किया है वो मिनिट वाला है, और इसमे ही मेरी कैल कोलेशन होगी, डिगरी की भी, और मेरे minutes की भी तो इसको 45 से मैं करूँगा तो कितना आजाएगा साड़े बाइस बाइदुनी चबाली साड़े बाइस और ये डेड़ सो 0.0 तो 5, 9 भी गया 8 भी गया 7, तो कितना आगे 127.5 तो 127.5 का क्या है angle बना हुआ है हाँ पर इस टाइम ठीक है तो आपको दुबारे इसको समझ लिए दुबारे क्या क्या है मैंने 4, 45 था 4 का 4 लिखा 45 का no लिया इन दोनों के बीच को difference कितना आगे है 1.500 minus करके जो 45 था by 2 कर दिया और मेरा answer आगे मेरा answer आगे है ऐसे आप इससे निकाल सकते हैं कुछ एक कोशन आते हैं कोइंसिडेंट के आते हैं कोइंसिडेंट में उसमें सिफ सीधा ट्रिक यूज करो 60 था पॉन पचपन क्या यूज करो 60 था पॉन पचपन जैसे at what time between 3 और 4 o clock the hand of clock hour तो 3 और 4 के बीच में difference कितना आएगा मतलब 15 मिनट का difference 3 और 4 यह 3 हो गया आपका 4 का हो गया तो इनके बीच का difference कितना आएगा कोइंसिडेंट मतलब चड़ेगी चड़ना है ना कोइंसिडेंट करेगी इच अधर पर एक दूसरे पर तो पहले तो यहां से चड़के आएगी यहां तक तो जब यहां चलकर आएगी तो इनके बीच का difference कितना पंद्रा तो साट अपन पंद्रा कर दो निकालते चले जाओ ते कितना आएगा सोला चार अपन ग्यारा पास्ट तीन पास्ट तीन तो तीन सोला हो गया चार अपन ग्यारा को साट से किया तो नो ग्यारा आगे तो ऐसे करते करते पल्स में जाके रेट आ जाएगा तो बस आप साट अपन पच्पन से साट अपन पाच्पन इसमें सारी कैल्कुलेशन करने के पार ट्रिक्स है साट अपन पाच्पन लेकि जोनके बीच का ढ holiness आएगा तीन और चार त्वर न चार तक कोईंसटेंट करने के लिए जाएगी तो यहीं से ना तो कहां पर कहां पर जाके इंसिडेंट करेंगी 15 मिनिट पर जाके इंसिडेंट करेंगी इसके उपर यहां से यहां था कि उसके बाद पिचार पर जाएगी तो यह 15 जो आ रहा है तो बस साट अपन साट अपन पच्पन इंटू पंद्रा कर तो सौल्वों के इंसर आजाएगा एक दिन में एक दिन में कितनी बार इंसिडेंट होती हैं बाइस बार कितनी बार होती हैं बाइस बार इंसिडेंट होती हैं 11 और 12 और 12 और एक के बीच में कोई इंसिडेंट नहीं होती है कि बनना 24 हो जाता है वह वह दर रोबना कितना हो जाता 24 हो जाता है अब आप बताएं चार 20 का दे रका है उनके बीच का एंगल बता हो लुए 420 का दे रका तो इसके बीच में एंगल क्या होगा एक मिनटा आपके पास करिए बात मत करिए कोश्चन करिए देख रहा हूं मैं आपको लोगों बात मत करिए चार का चार का लिक को बीस कहाँ पर आएगा जब जीरो हो गया लास्ट जीरो हो गया लास्ट में हमारा क्या बचा है बीस अपॉन तू कितना आ गया 10 डिगिरी का दोनों के बीच में अन्तर आ गया ठीक है कितना आ गया इंतर आ गया और आपको क्या बताना इसमें ब्लड रिलेशन ब्लड रिलेशन तो हो गया आपका हाँ एक कोशन्स ये भी आते हैं ऐसे कोशन्स तो क्लॉक के बहुत हैं सब में एक दूसरे में डाल दिया जाता है बटे कोशन्स मैं आपको बता देता हूं इस जगा पर अच्छा कोशन है फिर आपको mirror पर लेकर आता हूं जैसे Monday है यही कोशन्स मतलब नए ने तरीके से बन सकता है गड़ी में बना देंगे और रिंग जो बसती है उसमें बजा देंगे या किसी factory की गंटी बसती है उसमें बना देंगे ठीक है Monday है Wednesday यहां 3 p.m. बज़ रहे हैं यहां भी 3 p.m. बज़ रहे हैं यह 5 मिनट लेट है और यह 3 मिनट फास्ट है तो अब बताओ मुझे यह दे रखा है Monday 3 बज़ रहे हैं यह 5 मिनट लेट है कोई भी चीज कोई भी चीज एट सेक्टरा और वोई Wednesday को उसी टाइम पे 3 मिनट फास्ट है तो अब आपको यह बताना है की अब आपको यह बताना है की वो किस दिन मिलेंगे किस दिन मिलेंगे और कितने बज़े मिलेंगे कुश्चन आया समझ कहने का मिलेंगे आपका कुश्चन यह है कि मैं यहां से चला Monday को चला 3 बज़े चला मेरी घड़ी पे घड़ी की बात उरी Clock Monday में 3 बज़े चला 3 बज़े चला और मेरी घड़ी जो है उस दिन मेरी घड़ी जो है उस दिन 5 मिनट लेट थी क्या थी 5 मिनट लेट थी बट मैंने Wednesday को चेक करा 3 बज़े तो मेरी घड़ी 3 मिनट फास्ट निकली 3 मिनट मेरी घड़ी फास्ट थी तो मुझे यह बताना है कि मैं किस टाइम तक पहुचूंगा किसी भी स्थान पे और कितने बज़े तक पहुचूंगा ठीक है तो जैसे टोटल टाइम मेरा क्या था इसमें मेरा टोटल टाइम क्या लगा 3 पी एम 2 3 पी एम मतलब मंडे से Tuesday, Tuesday से मेनज़ दे मतलब 48 टोटल मेरे पाइट आलिस टाइम लगा मेरे टोटल कितने लगे 5 पीलस 3 8 तो मेरा टाइम कितना हुआ 48 पन आठ मतलब 6 गंटे कितना हो गया 6 गंटे हो गया मेरे पास और मैं 5 मिनट लेट मेरी घड़ी है तो मतलब 6.35 हो गया मतलब 30 आवर के घंटे का मेरे लेट हो गया तो इसके हिसाब से कितना हो गया मैं वहाँ कितने बज़े पोचने वाला था कितने बज़े वहाँ महाँ पोचने वाला था Wednesday में पोचने वाला था Wednesday के हिसाब से 3 बज़े मेरी मैंने चेक करा तो 3 बज़े थे 3 बज़े में इतनी में लेट थी ठीक है तो ये मेरा 3 p.m. तो मिरा ये होई गया कि 3 बज़े मैं पूचने वाला था बड उसके बाद मेरी गड़ी में क्या पता मैंने चैक किया कि मेरा 30 गंटे मेरी गड़ी लेट है तो उसके यह साफ से कितना होगए 30 गंटे मतलब एक दिन 24 तो मतलब कितना आगया, Thursday सकस्षों तरज़ए चौवी स्थर्स्थर्ज़ बन गया, और यहाँ USB मतलब 6 GPS सब्सक्राइद डीज़ए मैं जहां भी पहुचूंगा , बहुचूंगा नि Vader में 3 PM को पांच मिनिट Kraft भीज़ए ट।S explicar में 30 ओप साथ और निक निनट पहले है, जो पांच मिनट लेट थी, उसका टाइम क्या था, वैनस डे का था, तीन पीम में, जो तीन मिनट फास्ट के लिए, कि फास्ट पोच जाएगी, पोच जाएगी, बट पता क्या चला, कि जब चेक किया गया, तो तीन से तीन, अटालीस घंटे लगने चाहिए थे, और टाइम में से 6, 24 गया, तो एक दिन तो चला गया, बचा 6, 3, 3, 3, 6, कितना हो गया, 9, तो मतलब कितना बज़ेगा, थास्ट देखो, 9 बज़े, वो क्या पोच जाएगी, ठीक है, ये क्लॉक का कुशन था, अच्छा कुशन था, कुछ क्लॉक के बता देता हूं, और, क्लॉक में तो 12 कर देना, माइनस से, सपोस कोई वैल्यू दे रखी है, 4, 25 दे रखी है, इसका मिरर पूछा है, तो 12 से माइनस कर दो, तो कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तब यहां 0 मत ले लेना, 60 मिनट होती है, 100 नहीं होता, याद रखना, यहां से 1 मिनट, यहां से 1 गंटा ले लिया, तो 60 मिनट हो गया, एक गंटा लेंगे, एक गंटा लेंगे, 60 मिनट हो जाएगा, तो 60 मिनट, 10 में से 5 गया, 5 बचा, और यहां कितना बचेगा, 6 में से 2 गया, 4 बचा, 3 नहीं बचेगा, एक तो यहां गया न, और यहां 11 बचा, तो 7, 8, 9, 10, 11, तो मतलब 4, 35, केतना बच रहा था, 4, 35 बच रहा था, और यहीं अगर मैं वाटर में पूचू तो, 7, 25 यहां से माइनस कर दो, तो 0, 5, तो कितना यहां, 11, 5, तो मिरर के लिए क्या करते हैं, मिरर निकालने के लिए, 12 में से माइनस करते हैं, और वाटर में से निकालने, वाटर के लिए, माइनस साड़े अठारा करते हैं, ठीक है, अब को यह लंबी वैल्यू में एक बताता हूं, 9, 23, 24, आवर मिनट सेकंड, यह दे रखा है, अब इ बताओ जल्दि से वाटर निकालो और मिरं निकालो मुझे जल्दी तुरंद बताओ जल्दी फास कसम ये खाईए टाइम वेस्ट नी करना और फठाक से काम करना है टाइम वेस्ट करके कुछ नी होता बहुत हम ने भी कर लिया आप लोगे ने कर लिया आप नो टाइम वेस्ट कुछ न देख लेता हूं इतने मैं आपके लिए हुआ यह नहीं हुआ नहीं हुआ तो मुझे बता दीजिए मैं आगे बढ़ता हूं आपको बताता हूं एक साइक दस सेकेंड दस नो आठ आठ चै पांच चार तीन दो एक चलिए मैं बता देता हूं तो वाटर मिरर के लिए हम क्या करते हैं साड़े अठार में से करते हैं अई हैं बारा में से करते हैं वैल्डी है मेरी नो तेइस चाववन नो तेइस चाववन यह मिनेट होता है एक गया सेकेंड हो गया साठ सेकेंड हो गया मिनेट मेरे ट्वंटी नाइन हो गया अब तो सीधा माइनस कर सकते हैं, यहां से गया, 60 सेकंड हो गया, और यहां कितना हो गया, 59 हो गया, अब तो जाएगा स्वाइगा, 10 में से 4 गये, 6 बचा, 0 बचा, 6 बचा, 0 बचा, 0 बचा, 0 चार बचा, 6 बचा, 3 बचा, 4 बचा, ठीक है, यह हो गया, एक चीज और, कोइंसिटेंट जो करती है, एक घंटे में, एक बार, 12 घंटे में, 11 बार, 24 घंटे में, 22 बार, एक दूसरे के पैलल जो होती है, एक घंटे में, एक बार, 12 घंटे में, 11 बार, 24 घंटे में, 22 बार, ये नोट कर लिजेगा और 90 डिगरी का एंगल जो बनाती है एक गंटे में दो बार 12 गंटे में 22 बार 24 गंटे में 24 बार यही मैं देख रहा था ठीक है जो कोइंसिडेंट होती है एक गंटे में एक बार एक गंटे में एक बार 12 गंटे में 11 बार और 24 गंटे में 22 बार कौकि यह कहानी होती मैं बता देता हूँ 11 से 12 और 12 से 1 के बीच में नहीं होती possibility ही नहीं है ठीक है एक गंटे में एक गंटे में एक बार 12 गंटे बोली है मिरे साथ एक गंटे में एक बार 12 गंटे में 11 बार चौवित गन्ट में बार बार उर एक दूसरे के एक वल जो हो जाती है मतलब 180 डिईग्री पर बन जाती है एक गंटे में एक बार 12 गंटे में 12 प्रोड चौवित गंटे में 22 बार 90 डिजी दूब बार 24 बार इसको आप सीधा याद 24, 22 24, ठीक है? यह होती है उसके बाद यह आपका टॉपिक खतम हो गया उसके बाद हम आपको यह हमारा क्या था? क्लॉक, क्लॉक हमारा ही तक था तो वीडियो को लाइक करिएगा सस्क्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर देजेगा साइड नीचे एक बेल आइकन आ रहा है उसको दबाजीगा जो आपको तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए थैंक यू